हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए एक न्यू रिक्रूटमेंट आया, एक न्यू नोटिफिकेशन आउट हुआ AAI की तरफ से, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। इसकी तरफ से आप सभी लोगों के लिए एक न्यू रिक्रूटमेंट आउट हुआ है AAI की तरफ से। और देखो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म बनने परमानेंट जॉब होने वाली है, फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है इसमें, ठीक है। डिटेल से डिस्कस करेंगे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना है, किस बेसिस पर सिलेक्शन होने वाला है, कौन कौन इसमें एलिजिबल है, किस डेट पर होने वाला है, किस बेसिस पर सिलेक्शन, सब कुछ each and every aspect should be clear in this video. तो ध्यान से देखना इस वीडियो को। और देखो यार, अगर आपको टाइम बचाना है तो टू की स्पीड पर कर लो या फिर वन पॉइंट अपनी सहूलियत के अनुसार कर लो। वैसे मैं बहुत तेज बोलने की कोशिश कर रहा हूँ ऑलरेडी, ठीक है। चलो मैं बताता हूँ आगे क्या क्या एलिजिबिलिटी है। देखो उससे पहले दोस्तों, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसकी लिंक प्रोवाइड कर दी है, तो मेक श्योर that उसे आप ज्वाइन कर लें, ठीक है। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्त इसे तो सब्सक्राइब कर ही लो, इसका तो कोई ऑल्टरनेटिव है ही नहीं। तो जैसे आप देखोगे ऑनलाइन रिक्रूटमेंट आउट हुआ है, देखो सर्दर रीजन के लिए हुआ है। पहले मैं ये बता देता हूँ, इसमें diploma वाले कैंडिडेट एलिजिबल है, बीई बीटेक वाले एलिजिबल नहीं है। बीई बीटेक में भी अगर मैं बात करूँ, जो आपका diploma है उसमें भी मैकेनिकल ऑटोमोबाइल ब्रांच ही एलिजिबल है। आईटीआई वाले कैंडिडेट भी एलिजिबल नहीं है, केवल diploma और अदर ग्रेजुएट एलिजिबल है। बीटेक एलिजिबल नहीं है, degree एलिजिबल है, लेकिन अदर ग्रेजुएट degree है बीटेक के अलावा, diploma एलिजिबल है, ठीक है। तो डिटेल से डिस्कस करूंगा। और देखो सर्दन पोर्शन जो इंडिया का साउथ इंडिया, उसका डोमिसाइल होना आपके पास में अति आवश्यक है। जैसे कि आप तमिलनाडु को हो गए, आंध्र प्रदेश के हो गए, तेलंगाना के हो गए, कर्नाटका के हो गए, केरला के हो गए, पौंडीचेरी या फिर लक्षद्वीप, इन सब में से अगर आप किसी एक का भी आपके पास डोमिसाइल है, किसी में आप रहते हो, तो ही आप इसमें एलिजिबल हो। रिमेनिंग इंडिया एलिजिबल नहीं है, केवल सर्दन पोर्शन के लिए AAI में पोस्ट आउट हुई है, ठीक है। तो चलो फिर मैं आगे दिखाता हूँ और क्या क्या मेंशन कर रखा है। अगर इसके कैंडिडेट पर्याप्त मात्रा में नहीं हुए तो ही आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। सपोज करो ये डोमिसाइल वाले कैंडिडेट है और उन्होंने पर्याप्त मात्रा में वैकेंसीज के लिए फॉर्म नहीं भरा तो ही आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। तो मान के चलो कि आपको प्रेफरेंस नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो आगे आपको दिखाता हूँ क्या क्या मेंशन कर रखा है। देखो JUNIOR ASSISTANT की वैकेंसीज आउट हुई हैं, JUNIOR ASSISTANT office, senior assistant, senior assistant official language, तो ऐसी वैकेंसीज आउट हुई हैं। टोटल वैकेंसीज बहुत ज़्यादा है, 132 आपकी JUNIOR ASSISTANT है, जो आप जूनियर इंजीनियर भी बोल सकते हो। JUNIOR ASSISTANT ऑफिसर में 10 पोस्ट है, सीनियर असिस्टेंट में 13 वैकेंसी है, सीनियर असिस्टेंट में एक वैकेंसी है। सैलरी दोस्त पचास हज़ार से साठ हज़ार के बीच में होने वाली है। वैसे लिख रखा है यहाँ पे इकतीस हज़ार से लेके बानवे हज़ार तक है, लेकिन इन हैंड सैलरी जो होगी आपको सिक्सटी थाउजेंड के आसपास मिलने वाली है, ठीक है दोस्त। अब जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ बहुत कुछ मेंशन कर रखा है। तो मैंने जैसे कि पहले एलिजिबिलिटी के बारे में बता दिया, तो मैं वही दोबारा से बता देता हूँ। देखो डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले वो देख लो। एक सितंबर से आपके फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं, तीस सितंबर तक इसकी लास्ट डेट होने वाली है। ऑनलाइन एग्जाम कब होगा वो अभी टेंटेटिवली नहीं बताया, आगे बता दिया जाएगा जो भी वेबसाइट पे होगा, और वो मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा, तो टेलीग्राम ज्वाइन करके ही रहिए आप। और एज क्राइटेरिया की बात करूँ तो दोस्त आपके पास में 18 से लेकर 30 साल की एज लिमिट होनी चाहिए। पच्चीस आठ दो हज़ार बाईस तक, 25 अगस्त तक आप 18 से लेकर 30 साल की उम्र के बीच में होनी चाहिए। फिर 3 साल का ओबीसी को रिलैक्सेशन और 5 साल का एससी एसटी को वो तो देखने को मिल ही जाएगा, एक्स सर्विस मैन को 3 साल का रिलैक्सेशन, ठीक है। तो ये सब कुछ इसमें दे रखा है, एक बार देख जरूर लेना, भरने से पहले एक बार नोटिस पढ़ लिया करो। मैं आपको बताता हूँ तो वो आपकी एक नज़र में डालने के लिए बना, बताता हूँ कि भैया आप ये भी वैकेंसीज आउट हुई हैं, इसमें भी आप डाल सकते हो, लेकिन फुल नोटिफिकेशन आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है वहाँ पर जाके भी डाउनलोड करके देख सकते हैं और वैसे भी आपको पता चल जाएगा तो आप वहाँ पर जाके देख लिया करो, ठीक है। अप्लाई करने से पहले एक बार फुल नोटिफिकेशन पढ़ लिया करो, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जैसे कि मैंने बताया JUNIOR ASSISTANT में टेंथ प्लस तीन साल का diploma होना अति आवश्यक है आपके पास में, ठीक है। तो टेंथ हो और फिर उसके पास में तीन साल का diploma हो, तो यहाँ पे मेंशन कर रखा है। ड्राइवरी लाइसेंस में हैवी व्हीकल ड्राइवरी लाइसेंस होना चाहिए और जैसे कि यहाँ लिख रखा है valid vehicle licence issued at least एक साल पहले, पच्चीस आठ दो हज़ार बाईस से एक साल पहले का आपके पास में ड्राइवरी लाइसेंस होना अति आवश्यक है, ठीक है दोस्त। और तीन साल का जो degree diploma जो हो वो आपका मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल में हो विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स, ठीक है। तो ये सब कुछ इसमें मेंशन कर रखा है। I think आपको समझ में आ रहा होगा भाई साहब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और देखो, अ, अगर एक देखो इसमें फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी होगा और उसके अलावा आपका रिटन टेस्ट होगा, तो इसके बेसिस पर दो आपके दो के बेसिस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। Physique good both man and women, eye sight इसमें देखो सब कुछ मेंशन कर रखा है कि जो आई डिस्टेंस विजन हो six by six with each eye, दोनों आंख में विदाउट ग्लासेस हो, ऐसा नहीं है कि आप चश्मा पहनते हो तो चश्मा वाले एलिजिबल नहीं है दोस्त, यहाँ पे मेंशन कर रखा है चश्मा वाले एलिजिबल है लेकिन सिक्स बाई सिक्स की दोनों आँख होनी चाहिए, ठीक है, बिना चश्मा के, ये सब कुछ इसमें मेंशन कर रखा है। हियरिंग नॉर्मल होनी चाहिए, स्पीच नॉर्मल होनी चाहिए और मेंस की हाइट जो है 167 सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए, वुमेंस की 157 से, चेस्ट नॉर्मल होना चाहिए, अ, इक्यासी सेंटीमीटर और एक्सपेंशन के बाद में पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंड होना चाहिए और वेट 55 से कम नहीं होना चाहिए। ये सब कुछ मेंशन है, एक बार पढ़ जरूर लेना। और JUNIOR ASSISTANT ऑफिस की बात करो तो ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी फील्ड में, ठीक है। टाइपिंग थर्टी वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होनी चाहिए, twenty five word पर मिनट हिंदी में होनी चाहिए, एक्सपीरियंस दो साल का होना चाहिए इन द रेलेवेंट फील्ड, ये सब कुछ यहाँ पे मेंशन कर रखा हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन अगर मैं सीनियर असिस्टेंट की बात करूँ दोस्त तो यहाँ पे ग्रेजुएशन degree होनी चाहिए और डिजायरेबल नॉलेज होनी चाहिए हिंदी टाइपिंग की, तो यहाँ मेंशन कर रखा है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूँ JUNIOR ASSISTANT जिसमें diploma एलिजिबल है वो रिटन टेस्ट होगा, सीबीटी दो घंटे का होगा, मिनिमम पासिंग मार्क्स फिफ्टी चाहिए हंड्रेड में से, ठीक है, और आपके फोर्टी चाहिए एससी कैटेगरी को। Syllabus fifty percent subject related to education qualification जो भी आपने मैकेनिकल पढ़ रखा है, और फिफ्टी परसेंट आपकी general knowledge, general awareness, general aptitude, English, ये सब कुछ में मेंशन कर रखा है। तो I think आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या क्या इसमें होने वाला है, ठीक है। सिलेक्शन स्टेज वन में ही होने वाला है, स्टेज टू में आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट जो पीईटी लिख रखा है वो होने वाला है, ठीक है। उसमें क्या होगा, हंड्रेड मीटर रनिंग होगी, रोप क्लाइंबिंग होगी, पोल क्लाइंबिंग होगी, sixty metre running with human dummy, ठीक है, छः मीटर रनिंग की जाएगी जो आपके पीठ पे कोई एक ह्यूमन का डमी होगा उसे बिठा के, ठीक है, फुल लैडर क्लाइंबिंग की जाएगी। ईच टेस्ट कैरीज ट्वेंटी मार्क्स, ठीक है। तो ये सब कुछ यहाँ पे क्लियर कर रखा है और ये एलिजिबिलिटी की बेसिस पे होने वाला है। और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट का ये होने वाला है, बारह सेकंड में आपको सौ मीटर दौड़ोगे तो आपको बीस मार्क्स मिलेंगे, तेरह सेकंड में अठारह मार्क्स मिलेंगे, ऐसा सब कुछ दे रखा है, ठीक है। एक बार पढ़ जरूर लेना फॉर्म भरने से पहले, मैं बार बार यही बोलता हूँ आपको, क्योंकि फिर अगर थोड़ी सी भी अगर बाद में फिर आपको लगता है यार ऐसे कैसे हो गया, मैं तो ऐसा नहीं कर सकता, तो पहले पढ़ लेना भरने से पहले, जिससे कि आपको जो भी उम्मीद जगे। और देखो सैलरी तो मैं बता ही चुका हूँ, बहुत बेहतरीन सैलरी होने वाली है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि परमानेंट जॉब है, ठीक है, aai में परमानेंट जॉब है भैया, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जॉब मतलब क्लासिकल जॉब, ठीक है। तो I think समझ में आ गया। और देखो एप्लीकेशन फ़ीस तो यार बहुत ज़्यादा है, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा है।
Application fees thousand rupees to be paid by candidate belonging U R O B C E W S, ठीक है। S C S T categories के लिए केवल आपकी नाइन्टी रुपीज़ होने वाली है। एस सी एस टी को कोई भी फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करनी है, जो कि अनरिजर्व ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मेंशन कर रखा है। और however और the candidate irrespective any category have to pay ninety rupees as charges of health hygiene. देखो नब्बे रुपये हर एक को पे करने पड़ेंगे, जो चाहे कोई किसी भी कैटेगरी हो, क्योंकि आपको कोविड के प्रोटोकॉल को रखते हुए, ध्यान में रखते हुए ये आपका टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। तो ये सब कुछ दे रखा है। एक सितंबर जो है आपकी लास्ट डेट होने वाली, वो स्टार्ट होने वाला है फॉर्म, और लास्ट डेट जो होने वाली है वो तीस सितंबर होने वाली है। तो तीस सितंबर से पहले आपको फॉर्म ज़रूर से भरना है, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया। और अगर कोई भी डाउट आ रहा हो ना दोस्त, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप पर, चैनल पर, कहीं पर भी पूछ सकते हो, जिससे कि आपका टेस्ट जो भी आपका डाउट होगा वो डिमांड करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आ गया दोस्त। भर जरूर देना जो भी एलिजिबल होने वाला है, जैसे कि diploma वाले कैंडिडेट हैं वो जरूर से भर देना, क्योंकि वन थर्टी टू वैकेंसीज हैं आप सभी लोगों के लिए, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जो भी डाउट वगैरह कुछ भी हो तो कमेंट में बॉक्स में पूछ लेना। और जो diploma के कैंडिडेट हैं, जो मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल, जो मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल्स वाले हैं दोस्त, आप कमेंट बॉक्स में अपना मेंशन कर देना और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं वहाँ पे आपको नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, नोट्स इस वाले पेपर के रिस्पेक्टिव में, ठीक है। और आपको पेपर भी प्रोवाइड करा दूंगा जो प्रीवियस ईयर के पेपर आए, तो ज़रूर से भर देना। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया। ई डब्ल्यू एस देखो इसी करंट सिनेरियो को होना चाहिए आपका, जो भी आपकी करंट ईयर चल रहा है, रेवेन्यू ईयर, जैसे कि 2021 अप्रैल 2022 में आपका स्टार्ट हुआ और अब इसका जो होगा वो मार्च 2023 तक चलने वाला है, तो उसी के बाद में होना चाहिए एक चार दो हज़ार बाईस के बाद में आपका बना हुआ होना चाहिए आपका ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, ठीक है। तो यही मेंशन कर रखा है। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, और अगर कोई भी डाउट आए ना तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना।